हे एवरीवन, नमस्कार। आज हम बात करेंगे sovereign gold bond and national pension schemes की डिफरेंस के बारे में। कौन सा इन्वेस्टमेंट ऑप्शन आपके लिए बेस्ट हो सकता है, इन दोनों में मेजर क्या डिफरेंस है एंड क्या फ़ायदा भी है, ये सारी बातें हम इस वीडियो में डिटेल में जानेंगे। लेकिन सबसे पहले एक स्टोरी सुन लेते हैं कि क्यों Investing बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, स्पेशली अगर हम पेंशन schemes की अगर बात करें तो। रिसेंटली मेरे एक जान पहचान में एक अंकल थे जो कि अपने बच्चे के लिए बहुत ही मेहनत से काम कर रहे थे ताकि उनका बच्चा जो है बड़ा होकर मेरी देखभाल करे। वो अंकल भूल गए थे कि उनके अपने लिए भी ना कुछ रखना पड़ेगा उन्हें, ताकि उन्हें इन टर्म्स ऑफ पेंशन या फिर रिटायरमेंट के बाद कुछ थोड़ा बहुत खर्चा निकलता रहे। एंड अंत में हुआ यही कि लड़का तो इनकम करता था बट पेरेंट्स के पास कम्प्लीटली उस लेवल का फाइनेंस या फिर पैसे नहीं जा पाता था, जिस वजह से अंकल को अगेन पैसों की प्रॉब्लम होने लगी आफ्टर रिटायरमेंट। अब वही अगर वो मिनिमम 500 या फिर 1000 या फिर 5000 से भी अगर पर मंथ डिपॉजिट या फिर इन्वेस्ट करते हैं फॉर रिटायरमेंट प्लान के पर्पजेस पे, तो शायद उनके पास आफ्टर रिटायरमेंट ठीक ठाक पैसा आता रहता जिसके थ्रू से उनका सर्वाइवल बहुत ही अच्छे से जा सकता था। ये डिफरेंस है उनके अंदर जो फाइनेंशियली साउंड हैं, जो रिटायरमेंट प्लान करते हैं, एंड उनके अंदर जो सोचते हैं कि आज कमाओ खाओ और ख़त्म हो जाओ। सो, इस स्टोरी को बताने का यही तात्पर्य है कि पेंशन schemes 2004 में ना सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए थी, उस समय हम इसे ग्रैब नहीं कर पाते थे, बट आफ्टर 2009 अब ये पब्लिक के लिए भी ओपन हो चुकी है। किसी को भी फोर्स नहीं किया जाता है, वो अपने इच्छा अनुसार इन schemes में इन्वेस्ट कर सकते हैं। क्यों इन्वेस्ट करना चाहिए? सबसे पहला, आपको यहाँ पर ना ये गवर्नमेंट इंट्रोड्यूस कर रही है लोवेस्ट रिस्क, बहुत ही कम रिस्क है, बोले तो ना के बराबर बैठा, मार्केट लिंक्ड है, दैट्स वाई थोड़ा सा रिस्क यहाँ पर बनता है जिसे हम इग्नोर कर सकते हैं। बट आराम से अगर देखा जाए तो 8 से 10% के आसपास ना National Pension Scheme के थ्रू से आपको रिटर्न्स मिल जाती हैं। एंड मेजर प्लस पॉइंट ये है कि आपका जो लॉक इन पीरियड होता है ना अगले आपके रिटायरमेंट तक होता है, क्योंकि हमारी जो साइकोलॉजी है ना, अगर हमारे पास एक्सेस रहा कि हम जब चाहें तब इसे विड्रॉ कर पाएँ फिर तोड़ पाए ना, तो आपको डैम श्योर विथ बेट लगा के बताता हूँ कि within one to two years जो है ना आपके पास कुछ ऐसे ज़रूरी इंपॉर्टेंट काम आ जाएंगे कि आप उसे ईजिली ब्रेक कर दोगे, जो कि नो डाउट कि उस समय के लिए बहुत ही अच्छा डिसीजन होगा, बट आपके लॉन्ग टर्म विजन पे जो आपने प्लान किया था रिटायरमेंट, शायद वो ब्रेक हो सकता है। That's why national pension scheme में इन्वेस्ट करना बहुत ही फ़ायदेमंद हो सकता है विथ लॉन्ग टर्म विजन। इसके अलावा Sovereign gold bonds की अगर बात करें तो अगेन हाँ, यहाँ पे इन्वेस्ट करना फ़ायदेमंद इसलिए है क्योंकि ये गवर्नमेंट बैक्ड है, दैट मीन्स कि इसके पीछे गवर्नमेंट रहती है। डिटेल में जानते हैं इन दोनों के डिफरेंस के बारे में। शुरुआत करते हैं Sovereign gold bonds के साथ। Sovereign gold bonds की बात करें तो आप डायरेक्टली गोल्ड्स बाय करते हो, लेकिन in terms of bond government इसे लाती है, गोल्ड की बॉन्ड रहती है। नॉर्मली अगर देखा जाए तो फिजिकल गोल्ड्स बाय करते समय हमें मेकिंग चार्जेस और इसके इंस्टेंट जीएसटी देना पड़ता है तीन परसेंट बाइंग एंड तीन परसेंट सेलिंग में। बट यहाँ पर अगर हम बात करें, जब आप Sovereign gold bond बाय करते हो, किसी टाइप का कोई भी चार्जेस आपको नहीं देना पड़ता है। आप थ्रू अपने डीमेट अकाउंट या फिर अपने बैंक अकाउंट के थ्रू से जो है ईजिली बाय कर सकते हो एंड एवरेज आपको बारह परसेंटेज तक का रिटर्न मिल सकता है। कैसे? Sovereign gold bonds, gold की जो वैल्यू है वो हर साल अगर देखा जाए तो अब अगले दस साल की, पिछले दस साल की बात करें तो एवरेज टेन परसेंट के आसपास जो है ग्रो किया है, राइट। प्लस कैपिटल एप्रिसिएशन के लिए आपको टू पॉइंट फाइव परसेंट का रिटर्न भी दिया जाता है, जो कि साल भर में दो या तीन बार में जो है आपके अकाउंट में क्रेडिट होता रहता है। अराउंड बारह परसेंट के आसपास जो है आपको यहाँ पर रिटर्न मिल जाता है Sovereign gold bond में। वहीं अगर हम National Pension Scheme की बात करें तो आपको यहाँ पर एवरेज आठ से दस परसेंटेज तक का रिटर्न मिल जाता है। अगेन ध्यान रखिएगा कि ये स्टेबल नहीं है, आठ से दस परसेंट के आसपास हो सकता है बिकॉज ये मार्केट लिंक्ड है। कैसे? आप NPS में जो भी पैसा इन्वेस्ट करते हो ना, तो ये फोर कैटेगरीज में डिस्ट्रीब्यूट होता है। सबसे पहले government bonds, then corporate bonds, then equities and around पाँच परसेंट के आसपास other investments like real estate and इस प्रकार के और भी छोटे मोटे इन्वेस्टमेंट में। सो इससे क्या होता है ना कि आपका रिस्क बहुत ही कम हो जाता है एंड आपका रिटर्न स्टेबल हो जाता है आठ से दस परसेंट के आसपास। जहाँ Sovereign gold bonds में आपकी मिनिमम इन्वेस्टमेंट वन ग्राम होती है, जो कि फाइव थाउजेंड से लेकर के सिक्स थाउजेंड के आसपास। वहीं National Pension Scheme में आप मिनिमम फाइव हंड्रेड रुपीज़ से भी स्टार्ट कर सकते हो। बट अगर चार्जेस की बात करें तो National Pension Scheme में खाता खोलते समय या फिर अकाउंट ओपन करते समय आपको यहाँ पर five hundred rupees as a charges देना पड़ता है। लिक्विडिटी की अगर बात करें तो Sovereign gold bonds को ना आप सेकेंडरी मार्केट में, जो कि स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट रहता है, आप आराम से जो है सेल कर सकते हो। लेकिन वही National Pension Scheme की अगर बात करें तो ये लॉक्ड रहता है फॉर नेक्स्ट थर्टी ईयर्स तक। दैट मीन्स कि आपके सिक्सटी एज होने तक Sovereign gold bonds या फिर SGB को ना आप चाहे तो सेकेंडरी मार्केट में स्टॉक एक्सचेंज में जो है आप सेल कर सकते हैं, बट NPS में आप ऐसा नहीं कर सकते हैं। बट हाँ, National Pension Scheme में लेट गेस कि आपको हायर एजुकेशन के लिए, अपने बच्चे के लिए हायर एजुकेशन के लिए पैसे चाहिए, या तो फिर अगर किसी टाइप का कोई क्रिटिकल इलनेस हो गया तो आप यहाँ पर पार्शियल विड्रोवल कर सकते हो। पार्शियल विड्रोवल, कंप्लीट विड्रोवल्स नहीं होंगे। अगर कंपाउंडिंग रिटर्न्स की बात करें तो ये दोनों schemes आपको कंपाउंडिंग रिटर्न्स दे रही है, Sovereign gold bonds में भी एंड साथ ही साथ National Pension Scheme में भी आपको कंपाउंडिंग रिटर्न्स मिलता है। For an example let guess कि अगर आप Sovereign gold bond में दस लाख रुपए इन्वेस्ट करते हो एंड इसे आप होल्ड करते हो टिल इसकी मैच्योरिटी एज तक, जो कि आठ साल है, तो आठ साल के बाद आपका दस लाख रुपए सत्रह लाख तिरानवे हज़ार अराउंड अठारह लाख रुपए के आसपास बन जाता है।
एंड इस अमाउंट पर आपको किसी टाइप का कोई भी टैक्स नहीं लगता है। एंड टोटल फंड डायरेक्टली आपको क्रेडिट हो जाएगा आपके लेजर बैलेंस में या फिर आपके बैंक अकाउंट में। ऑटोमेटिकली ये मैच्योर्ड होने के बाद विड्रॉबल हो जाता है। वही अगर National Pension Scheme की बात करें तो यहाँ पर आप लमसम नहीं, आपको ना पर मंथ एक डिपॉजिट करना होता है। मिनिमम फाइव हंड्रेड रुपीज़ से लेकर के मैक्स टू मैक्स एनुअली डेढ़ लाख रुपए तक जो है आप यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकते हो। लेट गेस कि NPS में आप पर मंथ फाइव थाउजेंड रुपीज़ के आसपास इन्वेस्ट करते हो for the next thirty years, जो कि आपका रिटायरमेंट एज है। मानते हैं कि आप पच्चीस से तीस साल के आसपास जो इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर देते हो तो आपके रिटायरमेंट एज तक ना आपका हर महीने के पाँच हज़ार इन्वेस्टमेंट छप्पन लाख छियानवे हज़ार के आसपास हो सकता है। ऑलमोस्ट अगर देखा जाए तो संतानवे लाख रुपए के आसपास। एंड ये पैसा जैसे आपका रिटायरमेंट एज पहुंच जाता है तो अराउंड सिक्सटी परसेंट लंपसम आपको मिल जाता है एंड जो रेस्ट फोर्टी परसेंट है वो आपको after retirement as a pension मिलता रहता है, वो फोर्टी परसेंट। ध्यान रखिएगा कि अगर टैक्सेस की बात करें जो आपको लंपसम मिलता है रिटर्न्स ना, उस पर किसी टाइप का कोई भी टैक्सेस नहीं लगेगा। दैट मीन्स सिक्सटी परसेंट जो आपको विड्रॉल होगा वो कंप्लीटली टैक्स फ्री होगा। एक बात जो आपको forty percent as a pension मिल रहा है उसका ऊपर जो भी इंटरेस्ट ऑफ रिटर्न्स बनता है उस पर आपको टैक्स लग सकता है। अब अगर हम tax benefits की बात करें तो Sovereign gold bonds में भी आपको tax benefits मिलता है। एंड साथ ही साथ अगर हम National Pension Scheme की बात करें तो आप एनुअली डेढ़ से दो लाख रुपए तक का आप यहाँ पर टैक्स एग्जेम्प्ट टैक्स डिडक्शन ले सकते हो। NPS के इन्वेस्टमेंट पर आपको ना डेढ़ लाख रुपए एटी सी के सेक्शन पे आपको डिडक्शन मिल जाता है एंड एक्स्ट्रा पचास हज़ार रुपये जो है eighty C C eighty C C D पर आपको जो है मोर फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का डिडक्शन मिल जाता है। सो नो डाउट की जो टॉपिक है बहुत ही वास्ट टॉपिक है, डिटेल में इसके ऊपर अगर डिस्कस करने चले जाएं तो आराम से दो तीन वीडियोस बन सकती है। इसे शॉर्ट में ही कंप्लीट करते हैं। यहाँ पर अगर हम प्लस पॉइंट्स की बात करें या फिर प्रोस की बात करें तो Sovereign gold bonds की मेन पॉइंट प्लस पॉइंट या फिर प्रोस पॉइंट यही है कि आप गोल्ड है तो बाय कर रहे हो, लेकिन आपको यहाँ पर ना ही मेकिंग चार्जेस देना पड़ रहा है, ना ही मेंटेनेंस चार्जेस देना पड़ रहा है और ना ही इंस्टेंट जो थ्री परसेंट का आप जब भी डिजिटल गोल्ड बाय करते हो तो वो आपको यहाँ पर चार्जेस देना पड़ रहा है, प्लस टैक्स एग्जेम्प्टेड है। दूसरा यहाँ पर लिक्विडिटी है, जब चाहे आप तब सेल कर सकते हो सेकेंडरी मार्केट में, लेकिन ध्यान रखिएगा कि सेकेंडरी मार्केट में जब आप सेल करते हो तो आपके रिटर्न्स पर ना आपके यहाँ पर टैक्स लग सकता है। अगर इसकी कौन सी बात करें तो आपका जो रिटर्न है वो फिक्स्ड नहीं है, वो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। मैटर करता है कि मार्केट में सोने का या फिर गोल्ड का प्राइस या फिर उसका भाव क्या है। कुछ समय पहले कम था, अभी बहुत ज़्यादा हो गया, उसी प्रकार से जो है ये फ्लक्चुएट हो सकता है, थोड़ा बहुत, बहुत ज़्यादा नहीं। दूसरा lock in period minimum eight years तक रखने के बाद जो है आपको यहाँ पर tax benefits मिलता है और साथ ही साथ अच्छा खासा रिटर्न्स भी मिल पाते हैं। National Pension Scheme की अगर प्रोस पॉइंट की बात करें तो रिटायरमेंट फोकस प्लान है, आपके रिटायरमेंट पे बहुत ही हेल्प करता है। आपको यहाँ पर बार बार एक्सेस नहीं देता कि आप जब चाहो तब विड्रॉल कर पाओ, जो कि अगेन ओल्ड एज में आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होता है।
साथ ही साथ मार्केट लिंक है, दैट मीन्स कि अगर मार्केट बहुत ही अच्छा इंप्रूव किया, अच्छा परफॉर्मेंस किया, तो आपका यहाँ पर रिटर्न्स भी जो है अच्छा हो सकता है। इवन आपको यहाँ पर टैक्स बेनिफिट्स भी मिल रहा है। NPS provide tax benefits under different sections, जैसा कि मैंने आपको बताया। कि कॉन्स की बात करें, दैट मीन्स कि डिसएडवांटेजेस, तो बहुत ही लंबा इसका लॉक इन पीरियड है, जो कि मैंने आपको बताया अराउंड तीस साल के आसपास हो जा रहा है। साथ ही साथ मार्केट रिस्क इन्वॉल्व है, क्योंकि इक्विटी में भी हम इन्वेस्ट कर रहे हैं। सो अगर मार्केट अच्छा परफॉर्म नहीं किया, जैसा कि हमने देखा कोविड के टाइम पे, तो वहाँ पर जो उस समय आपको थोड़े बहुत रिटर्न्स ऊपर नीचे होते हुए देखने को मिलेंगे। But again as I said, आप यहाँ पर तीस साल के लिए होल्ड कर रहे हो, तो हमने जैसा कि अभी रिसेंटली देखा है कोविड के टाइम पे हमारा निफ्टी जो है लेस देन टेन थाउजेंड गिर चुका था, ठीक है। और अभी अगर देखें तो उन्नीस हज़ार क्रॉस कर चुका है। अभी डिफरेंस बहुत ही बड़ा डिफरेंस है, जहाँ बहुत सारे लोग प्रेडिक्ट करते थे कि भाई अब तो मार्केट गया, ख़त्म हो जाएगा, वहीं जो लोग लंबे समय तक होल्ड किए हुए थे, वो उनकी मजबूरी हो या फिर पेशेंस के साथ, उन्होंने अच्छा खासा रिटर्न्स बनाया। वहीं अगर National Pension Scheme की बात करें तो यहाँ भी आप मजबूर हो जा रही हो और साथ ही साथ आपको पेशेंस की भी रिक्वायरमेंट होती है, बाय डिफ़ॉल्ट आपको पेशेंस रखना पड़ेगा। दैट्स वाई लंबे समय में आपको यहाँ पर अच्छा खासा रिटर्न्स मिल पा रहा है। ओवरऑल अगर देखा जाए तो इन दोनों स्कीम में आपको रिटर्न्स अच्छा खासा मिलता है, बट मैटर करता है कि आपकी ये इन्वेस्टमेंट के पर्पजेस क्या है। आप बच्चे के एजुकेशन के लिए प्लान कर रहे हो, जो कि आप आठ दस साल में प्लान कर रहे हो, तो वो आप Sovereign gold bond के साथ जा सकते हो। हंड्रेड परसेंट सेफ एंड सिक्योर है। इवन NPS भी hundred percent safe and secure है। हाँ, मार्केट लिंक है, दैट्स वाई थोड़ा बहुत ऊपर नीचे देखने को मिल रहा है। और NPS की अगर बात करें तो ये मेनली लोग प्रेफर करते हैं अपने रिटायरमेंट प्लान के लिए। पहले ये सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए थी, बट अब हमारे लिए भी एक्सेस है। बहुत ही सिंपली आप अपने नियरेस्ट बैंक में या फिर पोस्ट ऑफिस में भी जाकर जो है NPS की फैसिलिटी को ग्रैब कर सकते हैं। दैट्स ऑल फ्रेंड्स, आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो यूजफुल इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। किसी टाइप की कोई भी क्वारी हो, फीडबैक सजेशन, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली वीडियोस में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat and thanks for watching this video. जय हिंद।